नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में मैं जानकारी देने वाला हूं आपको Awpl कंपनी में जब आप ब्रॉन्ज लेवल अचीव कर लेते हैं तो ब्रॉन्ज लेवल अचीव करने के बाद आपको क्या करना है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर होनी चाहिए। हालांकि कंपनी तो कोई आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं तय करती है, किसी भी आप लेवल पे हो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी तय नहीं करती है कि आपको इतना प्रोडक्ट सेल करना है, इतने महीनों में करना है, इस तरह किसी तरह का टारगेट, किसी तरह का बाउंडेशन आपके ऊपर नहीं होता है। बट Network Marketing के फील्ड में जब तक आप अपने आप को रिस्पॉन्सिबल नहीं बनाइएगा और कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लीजिएगा, किसी तरह का गोल सेट नहीं कीजिएगा, टारगेट सेट नहीं कीजिएगा, तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो इसके लिए आगे बढ़ने के लिए हमको अपने आप में कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए ब्रॉन्ज लेवल पे यदि हम हैं तो। आज के पहले वीडियो में मैंने बताया था कि जीरो से फ्रेशर से ब्रॉन्ज तक का सफ़र कैसे तय करना है। आज की वीडियो में हम बना रहे हैं कि ब्रॉन्ज से सिल्वर के सफ़र को कैसे तय करना है। ब्रॉन्ज डायरेक्टर हम हैं और हमको सिल्वर लेवल पे कंपनी के द्वारा जो सिल्वर लेवल है उस लेवल पे कैसे पहुंचना है, सिल्वर डायरेक्टर सेलर कैसे बनना है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आइए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त अनंत और आज की वीडियो में मैं आपको जानकारी दूंगा Bronze to Silver कैसे हम अचीव करें इसके टारगेट को। तो सबसे पहले मैं बता दूं, Bronze to Silver जो टारगेट है, टारगेट क्या है एक्चुअली, आपको बोनस में छः लोग चाहिए और इंसेंटिव में तीन लोग चाहिए, तब जाके आप एक सिल्वर डायरेक्ट सेलर बन सकते हैं। ये कंपनी के द्वारा तय किया गया एक लेवल है। अब यहाँ बात आती है कि शुरू में हमने बोनस में दो लोगों को जोड़ा था और इंसेंटिव में एक लोग को जोड़ा था, तो ब्रॉन्ज लेवल पर हम आगे, मतलब टोटल हमारे नीचे तीन लोगों की टीम खड़ी है, तीन लोग हैं हमारे नीचे डाउनलाइन में, प्रोस्पेक्ट तीन हैं, जिससे कि हम ब्रॉन्ज लेवल पर आए। अब हमारा जो नेक्स्ट गोल है वो सिल्वर लेवल है। ये अपने में रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी और रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहेगी कि सबसे पहले तो कंपनी के कुछ जो प्रोडक्ट्स हैं उनके बारे में आप जानकारी लीजिए, प्रोडक्ट ट्रेनिंग लीजिए। इसके अलावा किस प्रोडक्ट को कितनी मात्रा में लेना है, कैसे यूज कराना है, इसकी जानकारी थोड़ी बहुत होनी चाहिए आपके पास। इसके अलावा कंपनी का थोड़ा बहुत बिजनेस प्लान भी आना चाहिए कि आपको क्या करना है, किस लेवल पे कितने लोग होने चाहिए, कितने सेल पॉइंट का, का टारगेट होना चाहिए, कितना सेल पॉइंट अचीव करें तो किस लेवल पे हम पहुंचेंगे। ये सारा चीज़ आपको थोड़ा बहुत जानकारी हो जाना चाहिए ब्रॉन्ज लेवल पे। तब जाके आपको क्या करना है कि जो आप, जिनको आप अपने प्रोस्पेक्ट बनाए हैं, तीन लोगों को, दो बोनस में और एक इंसेंटिव में, उन लोगों को आप मोटिवेट कीजिए, उन लोग को बताइए कि आपको प्रोडक्ट को कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे उसको सेल करना है और कंपनी का बिजनेस प्लान के बारे में उनको जानकारी दीजिए। जिस दिन आपके बोनस के दो लोग और इंसेंटिव के लोग, जिस दिन वो ब्रॉन्ज डायरेक्ट सेलर का लेवल क्लियर कर लेते हैं, आप स्वतः ही सिल्वर डायरेक्ट सेलर के पोस्ट पे पहुंच जाइएगा। इसके अलावा भी आपको क्या करना है कि आप जो लिस्ट बनाए हैं, जैसा कि मैंने शुरू में बताया था लिस्ट के लिए, आप जो लिस्ट बनाए हैं उस लिस्ट से अपने बोनस में और इंसेंटिव में लोगों को ऐड कीजिए और उनको मोटिवेट कीजिए और उनको प्रोडक्ट के बारे में जानकारी दीजिए, बिजनेस प्लान के बारे में जानकारी दीजिए, तब जाके आप एक सिल्वर डायरेक्ट सेलर बन सकते हैं।
जब Bronze Direct Seller के लेवल पर आकर आप कुछ प्रोडक्ट की ट्रेनिंग ले लेंगे, इसके अलावा कंपनी से रिलेटेड कुछ बिजनेस प्लान के बारे में जान जाएंगे, तब जाके लोगों को कंपनी के बारे में बताइए, उसके प्रोडक्ट के benifits के बारे में बताइए, जो आपने प्रोडक्ट्स इस्तेमाल किए हैं उनके benifits के बारे में बताइए। तब जाके क्या होगा कि लोगों को विश्वास होगा और आपके ऊपर, और आप नए लोगों को अपने team में लेकर आइए, अपने बोनस में नए लोगों को लाइए, अपने इंसेंटिव में लाइए, और जो लोग ऑलरेडी आपके team में हैं उन लोगों को हमेशा मोटिवेट करते रहिए। और सबसे बड़ा फंडा इसमें ये है कि जो लोग आ गए हैं उनको बीच-बीच में फॉलोअप भी करते रहिए, क्योंकि फॉलोअप का पावर बहुत ही स्ट्रांग होता है। और, और उसके बाद आप देखिएगा कि आपकी team में जैसे जैसे लोग बढ़ने लगेंगे और आपका जो नेक्स्ट जो लेवल है वो ग्रो होने लगेगा और आप एक नए लेवल पर आ जाइएगा, तब जाके आपको वहाँ पर एक नया लेवल मिल जाएगा कंपनी के द्वारा। और नेक्स्ट जो लेवल है Bronze के बाद वो है Silver Direct Seller का। और Silver Direct Seller जैसे ही आप बनते हैं आपके ऊपर एक नई रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि सिल्वर टू गोल्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, सिल्वर लेवल पे आपको क्या-क्या चीज़ आ जाना चाहिए, कंपनी के बारे में आपको कितनी जानकारी होनी चाहिए, इसके अलावा प्रोडक्ट के बारे में कितनी जानी, जानकारी होनी चाहिए, प्रोडक्ट के प्राइस के बारे में क्या आपको जानकारी होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, लिस्ट कैसे बनाना है, ये सारी जानकारी मैं नेक्स्ट वीडियो में दूंगा सिल्वर टू गोल्ड लेवल को अचीव करने के लिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।